Good day to all of you. अभी तक आप सभी ने मेनू बार में फाइल, एडिट और व्यू ऑप्शन के बारे में सीख चुके हैं। आइए अब पिछली क्लास का रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं प्रिंट लेआउट और वेब लेआउट में क्या अंतर होता है? प्रिंट लेआउट में आप अपने पेज को एक नॉर्मल व्यू में देख सकते हैं और इसमें आप कौन से पेज पर काम कर रहे हैं यह भी देख सकते हैं। लेकिन वेब लेआउट में आपको एक ही पेज दिखाई देगा जो कि बड़ी स्क्रीन में होगा। क्या आप बता सकते हैं ड्राइंग टूल बार को कैसे हटाएंगे? ड्राइंग टूल बार को हटाने के लिए आप सबसे पहले व्यू पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आप ड्राइंग टूल बार पर क्लिक कर देंगे, जिससे कि ड्राइंग टूल बार हट जाएगा। क्या आप बता सकते हैं फाइंड और रिप्लेस का उपयोग क्यों करते हैं? फाइंड से आप उस वर्ड को ढूंढ सकते हैं जो आपके डॉक्यूमेंट में हो और आप उस वर्ड को रिप्लेस की मदद से किसी दूसरे वर्ड में बदल सकते हैं। अब आप सभी कंप्यूटर को ऑन करें और राइटर की फाइल को बताए गए नए तरीके से ओपन करें। अगर कोई समस्या हो रही है तो वीडियो की मदद से राइटर की फाइल को ओपन करें।
सबसे पहले आप लेफ्ट हैंड की एक फिंगर से स्टार्ट बटन को दबाकर रखें और फिर राइट हैंड की एक फिंगर से आर के बटन को एक बार दबा दें। एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। इसे रन कमांड बॉक्स कहते हैं। इस बॉक्स में आप बिना किसी स्पेस दिए दिखाए जा रहे वीडियो की तरह एस ऑफिस टाइप करें और फिर ओके बटन पर माउस या टचपैड के लेफ्ट बटन से एक बार क्लिक कर दें। एक विंडो ओपन हो जाएगी। इसे आप क्विक स्टार्ट विंडो कहते हैं। आप यहाँ पर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट पर अपने टचपैड या माउस के लेफ्ट बटन से एक बार क्लिक कर दें, जिससे राइटर की फाइल ओपन हो जाएगी।
आज की कक्षा में आप सभी इन्सर्ट मेनू के बारे में सीखेंगे, जैसे कि मैनुअल ब्रेक क्या होता है, फील्ड्स का उपयोग क्यों करते हैं और किस लिए करते हैं, स्पेशल कैरेक्टर क्या होता है, हाइपरलिंक के उपयोग से क्या होता है, हेडर और फुटर क्या होता है, राइटर के पेज पर पिक्चर को कैसे इंसर्ट करते हैं और ड्राइंग टूल बार के बारे में भी सीखेंगे। अब आप सभी सामने दिए गए पैराग्राफ को टाइप करें। आइए अब राइटर के इन सभी ऑप्शन के बारे में सीखना शुरू करते हैं। इन्सर्ट मेनू का उपयोग क्यों करते हैं?
इन्सर्ट मेनू का उपयोग राइटर के पेज पर कुछ ऐड करने के लिए करते हैं, जैसे कि डेट, टाइम इंसर्ट करना, हेडर एंड footer insert करना, पिक्चर इंसर्ट करना और भी ऑप्शन होते हैं जिन्हें आप इंसर्ट कर सकते हैं, जिनके बारे में सीखेंगे। मैनुअल ब्रेक क्या होता है, इसका उपयोग क्यों करते हैं? मैनुअल ब्रेक से आप पेज, लाइन और कॉलम को ब्रेक कर सकते हैं। ब्रेक का मतलब है आप लाइन, पेज और कॉलम को उस जगह से एक नई जगह पर ला सकते हैं जहां पर आपका कर्सर है। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि मैनुअल ब्रेक का प्रयोग कैसे करते हैं।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि मैनुअल ब्रेक का उपयोग कैसे करते हैं। मैनुअल ब्रेक करने के लिए आप सभी अपने पॉइंटर को, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, मेनू बार के इंसर्ट ऑप्शन पर लेकर आएं। फिर उसके बाद मैनुअल ब्रेक लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जिससे कि एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर page break by default select होता है, जैसे कि आप सभी वीडियो में देख रहे होंगे। जैसे कि आप देखिए स्टेटस बार के अंदर टोटल पेज वन दिखा रहा है। अगर हम पेज ब्रेक करते हैं, ओके के बटन पे क्लिक कर देंगे तो आपका पेज ब्रेक हो जाएगा, तो एक और पेज हो आ जाएगा। आपका कर्सर जहां भी होगा वहां से यह पेज ब्रेक हो जाएगा। अगर मान लीजिए आपने जो पैराग्राफ टाइप किया है उस पैराग्राफ के बीच में है और फिर आप पेज ब्रेक करते हैं तो बाकी के जो लाइन होंगे कर्सर के आगे वह शिफ्ट होकर दूसरे पेज पे चले जाएंगे। फिर से मैनुअल ब्रेक पे जाएं, उसके बाद लाइन ब्रेक को सेलेक्ट करें, फिर ओके बटन पे क्लिक कर दें, जिससे कि देखिए आपका लाइन दूसरे लाइन में चला गया। जैसे कि पहले में था अब दूसरे में आ गया। तो इस तरह से आप पेज ब्रेक कर सकते हैं या लाइन ब्रेक कर सकते हैं। इंसर्ट पे जाइए, मैनुअल ब्रेक पे क्लिक कीजिए और फिर पेज ब्रेक और ओके। अब देखिए कि यह दूसरे पेज पे चला गया, बाकी के जो आगे कर्सर के आगे के जो लाइन थे वह दूसरे पेज पे चले गए। तो इस तरह से आप मैनुअल ब्रेक का उपयोग कर सकते हैं।
फील्ड्स का उपयोग क्यों और कैसे करते हैं? फील्ड का उपयोग आप अपने राइटर के पेज पर date, time, page number, page count, subject, author, name इत्यादि इंसर्ट करने के लिए करते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर पेज नंबर, डेट और टाइम को इंसर्ट करना सीखेंगे। अगर आप डेट, टाइम मतलब पेज पर लेते समय डेट फिक्स और टाइम फिक्स लिखा हुआ आता है तो व्यू में जाके फील्ड्स नेम पर क्लिक कर दें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि फील्ड्स ऑप्शन का उपयोग कैसे करते हैं। फील्ड्स ऑप्शन का उपयोग करने के लिए आप सभी अपने पॉइंटर को इंसर्ट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँ। उसके बाद फील्ड्स लिखे हुए ऑप्शन पर पॉइंटर को ले जाएं। उसके ठीक सामने एक बॉक्स आएगा जिसके अंदर date, time, page number, page count, subject, title, author, other, इन ऑप्शन में जिन ऑप्शन को आपको उपयोग करना है उनको एक एक करके सेलेक्ट करेंगे तो वह अप्लाई हो जाएगा। अगर आपको डेट इंसर्ट करना है तो डेट लिखे हुए ऑप्शन पे अपने पॉइंटर को रखें और अपने टच पैड या माउस के लेफ्ट बटन को क्लिक कर दें, जिससे कि आपके कर्सर के पोजीशन पे या जहां कर्सर ब्लिंक कर रहा होगा वहां पर डेट इंसर्ट हो जाएगा। फिर से आप अपने पॉइंटर को ले जाएं फील्ड्स पे, फिर टाइम पे क्लिक कर दें, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, जिससे कि टाइम आ जाएगा। अगर आपको फिर से अपने पॉइंटर को इंसर्ट पे लेकर आएं, फील्ड्स पे जाएं, फिर पेज नंबर पे क्लिक कर दें, जिससे कि आपका पेज नंबर इंसर्ट हो जाएगा। फिर से इंसर्ट पे जाएं, फील्ड्स के अंदर, उसके बाद पेज काउंट पे क्लिक कर दें, जिससे कि आपको यह पता चल जाएगा कि आपके पास टोटल कितने पेज हैं। जो भी आप इंसर्ट करेंगे वो आपके कर्सर के करंट पोजीशन पे आ जाएगा। तो इस तरह से आप फील्ड्स के एक एक ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं हाइपरलिंक का उपयोग क्यों करते हैं? हाइपरलिंक का प्रयोग एक ही पेज पर एक ही लिंक के द्वारा आप बहुत सारे फाइल के एड्रेस को ला सकते हैं, जिसके द्वारा आप उन फाइल को कभी भी ओपन कर सकते हैं। इस लिंक से फाइल को ओपन करने के लिए आप कंट्रोल के बटन को दबाकर रखें और फिर दो सेकंड के लिए लेफ्ट बटन को दबाकर छोड़ दें। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि हाइपरलिंक का उपयोग कैसे करते हैं। हाइपरलिंक का उपयोग करने के लिए आप सभी वीडियो को ध्यान से देखें, अपने पॉइंटर को इंसर्ट ऑप्शन पे लेकर आएं, यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद हाइपरलिंक लिखे हुए ऑप्शन पे पॉइंटर को ले जाएं और फिर लेफ्ट बटन को क्लिक कर दें, जिससे कि एक बॉक्स ओपन हो जाएगा। इस बॉक्स के अंदर साइड में चार ऑप्शन दिए गए हैं, internet, mail news, document, new document. Document by default select होता है। हमें डॉक्यूमेंट को हाइपरलिंक करना है, इसलिए अपने पॉइंटर को यहाँ पे लेकर आए, ओपन फाइल पे क्लिक करें। एक बॉक्स ओपन होगा। ओपन का इस बॉक्स के अंदर आपको यह देखना है कि आप कौन से फाइल को इस फाइल के साथ लिंक या कनेक्ट कर रहे हैं। तो यह आपको लोकेशन पता होगा कि आपकी फाइल कहाँ पे है, डेस्कटॉप पे है, डाउनलोड्स में है या डॉक्यूमेंट में है। अगर मान लीजिए डॉक्यूमेंट्स के अंदर है तो डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करेंगे, अगर डॉक्यूमेंट्स के अंदर नहीं है तो डेस्कटॉप पे क्लिक करेंगे, या आपको पता है कि आपका डॉक्यूमेंट कहाँ है। जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, डेस्कटॉप पे क्लिक किया, अपने डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट किया और फिर ओपन, जिससे कि वह फाइल हाइपरलिंक के अंदर आ जाएगी। उसके बाद अप्लाई पे क्लिक करना है, फिर क्लोज, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आपके राइटर के पेज पर ऐसा लिखा हुआ ऑप्शन आएगा, जैसे कि लिखा हुआ है see user computer Shiksha desktop story for writer one and two. यहाँ पर अपने पॉइंटर को रखें और अपने लेफ्ट हैंड से कंट्रोल के बटन को दबा के रखें और फिर अपने टच पैड या माउस के लेफ्ट बटन को दो बार क्लिक कर दें, जिससे कि आपकी सेलेक्ट की हुई फाइल ओपन हो जाएगी, जैसे कि आप सभी वीडियो में देख रहे होंगे। तो इस तरह से आप हाइपरलिंक का उपयोग कर सकते हैं।
हेडर क्या होता है और इसका उपयोग कैसे करते हैं? हेडर पेज के टॉप यानी कि ऊपर वाले हिस्से में इंसर्ट करते हैं। हेडर के द्वारा हम जो टाइप करते हैं वह पेज के टॉप में लिखा आएगा। हेडर का उपयोग टाइटल देने के काम आता है। हेडर को अगर आप सब एग्जाम्पल के द्वारा समझे तो हमारे बुक के लेसन या पाठ का नाम होता है।
वह पेज के ऊपर होता है, जो कि हेडर की तरह होता है। आइए अब वीडियो की मदद से हेडर को लगाना सीखते हैं।
आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि हेडर का उपयोग कैसे करते हैं। हेडर लगाने के लिए आप सभी अपने पॉइंटर को इंसर्ट लिखे हुए ऑप्शन पर लेकर आएँ, यहाँ पर क्लिक करें, उसके बाद हेडर पे लेकर जाएँ, फिर उसके सामने डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करें, जिससे कि हेडर इंसर्ट हो जाएगा। हेडर जैसे कि आप सभी जानते हैं पेज के ऊपर वाले हिस्से में इंसर्ट होता है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। हेडर के अंदर आप कुछ भी टाइप कर सकते हैं, जैसे कि अपना नाम, स्टोरी का नाम, लेसन का नाम इत्यादि। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे Computer Shiksha टाइप किया गया और फिर टैब का बटन उपयोग किया गया, जिससे कि आपका पॉइंटर हेडर के बीच में आया और यहाँ पे आपको स्टोरी टाइपिंग करना है। तो इस तरह से आप हेडर का उपयोग कर सकते हैं। अब आप सभी हेडर में अपना नाम इत्यादि टाइप करें।
फ़ुटर क्या होता है और इसका उपयोग कैसे करते हैं? फ़ुटर पेज के बॉटम यानी कि पेज के नीचे इंसर्ट करते हैं। फ़ुटर के द्वारा आप पेज नंबर या समरी को लिख सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर फ़ुटर का उपयोग करना सीखते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि फ़ुटर कैसे इंसर्ट करते हैं। फ़ुटर को इंसर्ट करने के लिए आप सभी अपने पॉइंटर को इंसर्ट के ऑप्शन पर लेकर आएँ, यहाँ पर क्लिक करें, उसके बाद फ़ुटर लिखे हुए ऑप्शन पे पॉइंटर को लाएँ और फिर उसके ठीक सामने वाले बॉक्स में डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर दें, जिससे कि फ़ुटर इंसर्ट हो जाएगा आपके पेज में। फ़ुटर जैसे कि आप सभी जानते हैं पेज के नीचे वाले हिस्से में इंसर्ट होता होता है। फ़ुटर के अंदर आप समरी या पेज नंबर इत्यादि टाइप कर सकते हैं। अगर आपको पेज में फ़ुटर के अंदर कुछ भी देना है, जैसे कि आपको डेट देना है, तो इंसर्ट पे जाएंगे, उसके बाद फील्ड्स और फिर डेट इंसर्ट कर देंगे। उसके बाद आप स्पेस बार की का उपयोग करेंगे या उसके बाद आप टैब बटन का उपयोग करेंगे।
अगर आपको पेज नंबर देना है, इंसर्ट पे जाएं, फील्ड्स पे क्लिक करें और फिर पेज नंबर पे क्लिक कर दें, जिससे कि पेज नंबर इंसर्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप फ़ुटर का उपयोग कर सकते हैं।
क्या आप बता सकते हैं राइटर में पिक्चर को कैसे और क्यों उपयोग करते हैं? राइटर में अगर आपको पिक, कोई पिक्चर इंसर्ट करके उसके बारे में लिखना चाहते हैं तो आप पिक्चर का उपयोग कर सकते हैं। पिक्चर को इंसर्ट करने के लिए वीडियो की मदद से सीखें।
आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि पिक्चर का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को इंसर्ट ऑप्शन पे लेकर आएँ, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करें, फिर अपने पॉइंटर को पिक्चर लिखे हुए ऑप्शन पे लेकर जाएँ और उसके बाद दो ऑप्शन आ रहे हैं, जैसे कि फ्रॉम फाइल, स्कैन। आपको फ्रॉम फाइल सेलेक्ट करना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर आपको देखना है कि आपकी पिक्चर्स जो हैं वो कहाँ पे हैं, कौन से लोकेशन पे है, डेस्कटॉप पे है, डाउनलोड्स में है या पिक्चर्स के अंदर है। जैसे कि हम इस वीडियो के अंदर पिक्चर को सिलेक्ट किए हैं, उसके बाद इसके अंदर से एक पिक्चर को सिलेक्ट किया और फिर ओपन पर क्लिक कर दिया, जिससे कि वह पिक्चर आपके राइटर के पेज पर आ जाएगा। तो इस तरह से आप पिक्चर को इंसर्ट कर सकते हैं।
आइए अब ड्राइंग टूल बार के बारे में सीखते हैं। ड्राइंग टूल बार की मदद से आप सर्कल, रेक्टेंगल, स्टार और बहुत से ऑप्शन का उपयोग करके ड्राइंग कर सकते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर ड्राइंग टूल बार की मदद से ड्राइंग करना सीखते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि राइटर के पेज पर ड्राइंग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को ड्राइंग टूल बार के अंदर लेकर आए, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद ओवल टूल को सिलेक्ट करें और उसे ड्रैग करें। ड्रैग करने के बाद जैसे आप देखेंगे ड्राइंग टूल बार का एक बॉक्स आ जाएगा, जिसे ड्राइंग टूल बार कहते हैं। अगर नहीं आ रहा है तो आप टूल बार्स के अंदर जाएं और ड्राइंग जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है वहां पर क्लिक करें, जिससे कि ऐसा एक बॉक्स आ जाएगा। अब यहाँ से इसके अंदर से आप इसकी फॉर्मेटिंग को चेंज कर सकते हैं। जैसे ओवल या सर्कल को ड्रैग किया है उसके आउटलाइन को चेंज कर सकते हैं, फिर उसके विड्थ को बढ़ा भी सकते हैं जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर उसके कलर को भी चेंज कर सकते हैं जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। और फिर इसके या इस ओवल के अंदर के कलर को भी चेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको जहाँ पे एरिया लिखे हुए ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। उसके बाद एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर से कोई भी एक कलर सेलेक्ट कर लें जो कि आपके सर्कल के अंदर कलर फिल हो जाएगा। तो इस तरह से आप अपने राइटर के पेज पर ड्राइंग कर सकते हैं। फिर आप अगर अपने पॉइंटर को साइड में लेकर आएँ और क्लिक कर दें तो आपका यह फिर नॉर्मल व्यू में आ जाएगा। अगर फिर आपको चेंजेस करने हैं तो आप अपने ड्राइंग के ऊपर अपने पॉइंटर को ले जाएँ और क्लिक कर दें, जिससे कि फिर आपका ड्राइंग की टूल बार आ जाएगा। इस तरह से आप ड्राइंग कर सकते हैं। क्योंकि आज की कक्षा यहीं पर समाप्त होती है। आप सभी अपने फाइल को अपने कंप्यूटर में किसी भी जगह पर सेव करके और सिस्टम को प्रॉपरली शट डाउन करें। आज की कक्षा में आप सबने सीखा कि मैनुअल ब्रेक क्या होता है, फील्ड्स का उपयोग क्यों और किस काम के लिए करते हैं, स्पेशल कैरेक्टर क्या होता है, हाइपर्लिंक के उपयोग से क्या होता है, हेडर और फुटर क्या होता है और सबसे लास्ट में पिक्चर और ड्राइंग टूल बार के बारे में सीखा।